सल्मान खान के सपोर्ट में आई आल इंडियन सिने वर्कर्स असोसियेशन पीएम मोदी से किया अपील 14 अप्रेल को सल्मान खान के मुंबई स्थित घर के पास गोलियां चली जिससे हर कोई हिल गया रविवार के सुभर लगभग 5 बचे 2 मोटर साइकल सबार अग्यात लोगों ने मुंबई के बांदरा स्थित में गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर गोली बारी की और मौके से भाग गए इस घटना के तुरंद बाद F.I.R. दर्स की गई है वहीं जांस जारी होने के बाद All India Sine Workers Association ने एक बयान जारी कर पीम नरेंदर मोदी से सल्मान खान के लिए ज़्यादा सुरक्षा की अपील की है All Indian Sine Workers Association ने एक बयान जारी कर इस दोरान इस हैरान कर देने वाली घटना पर चिंता जाहिर की है खबरों के मताबिक बयान में कहा गया है कि दो लोगों ने सुबह बॉलीवूड अभिनेता सल्मान खान के घर के बाहर गोलियां चलाई सल्मान खान सिर्फ बॉलीवूड या भारत में ही नहीं बलकि उनके योगदान के लिए दुनिया भर में उन्हें पहचाना जाता है फैक्ट ये है कि मॉंबई में खास कर शहर में सबसे वी आईपी इलाके में गोली बारी हो रही है आप नागरिकों की सुरक्षा को लेकर शिंता पैदा होती है जब सल्मान खान खुद सुरक्षित नहीं है मौजूदा चुनावी माहौल में गैंस्टर खुले आम गोलियां चला रहे है इस घटना ने पूरी बॉलिवूद इंडस्टरी में डर का माहौल पैदा कर दिया है गैंस्टर इस डर का फाइदा उठाकर बॉलिवूद से पैसा वसूल करते है क्योंकि अक्सर बॉलिवूद के गौट फादर कहे जानी वाले सल्मान खान को निशाना बनाया चाह रहा है तो कुछ इस तरह से सल्मान खान के सुरक्षा के लिए अपील की गई है हमारे दर्शक जो इस वक्त खबर को देख रहे हैं वे क्या चाहते हैं कॉमेंट बॉक्स में ज़रू टाइप करें रमजान के मिठास का मौहल राधे गोमती स्टूइट्स के साथ हर इवेंट को बनाये खास राधे गोमती स्टूइट्स के साथ ऑमरा और हझके साथ पर चले अलजना टूरेंट टेबल्स के जरीए यूज डिसकाउंट पर जहां मुनासे पैकेज में आपको अच्छी से अच्छी सर्विस प्रवाइड की जाएगी आपको मिलेगी बेस्ट फ्लाइट बेस्ट होटेल्स वो भी बिलकुल मक्का और मदिना के करीब खाने में रह हुआ